Hello dear students, this is Gaurav Panchal और आज हम जो पेपर जो आपने कल BITSAT का दिया था मैथमेटिक्स का, उसका डिटेल सॉल्यूशंस आज हम डिस्कस करेंगे। आप सिर्फ चेक करना आपका आंसर क्या आ रहा है और साथ के साथ कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करेंगे, कौन सा सवाल किस तरह से सॉल्व करना है। ओके, प्लीज BITSAT का जो अभी नियरेस्टली आपके पेपर होने वाले हैं 21 तारीख से आपके शेड्यूल स्टार्ट होने वाले हैं BITSAT के, तो ये यकीन मान के चलिए कि जो पेपर में questions आने वाले हैं उनका लेवल जो होगा बच्चों, वो जो आप मॉक टेस्ट दे रहे हो रेजोनेंस के, उसी तरह के questions वहां पर पूछे जाने वाले हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं without time wasting. First question यहाँ पर है two cos square x plus three sine x minus three, this is the comes from the trigonometry, है ना। ट्रिग्नोमेट्री इक्वेशन से पूछा गया है बच्चों, है ना। ट्रिग्नोमेट्री इक्वेशन जो इलेवेंथ का पार्ट है, आपको यहां पर इक्वेशन से अंदर सॉल्यूशंस फाइंड आउट करना है। तो सॉल्यूशंस किस तरह से फाइंड आउट करना है, क्या यहां पर एक इक्वेशन दी हुई है two cos square x plus three sine x minus three equal zero and x lie between zero to one eighty, है ना। जीरो से वन एट्टी के बीच में हमें एंगल ही ढूंढना है। चार ऑप्शन है, तो कैसे किया जाएगा। Actually two cos square x plus three sine x minus three, this is the quadratic. और बेटा यहां पर साइन और कोस का चल रहा है ना, तो साइन कोस चल रहा है, तो इसको कंप्लीटली या तो साइन के फॉर्म में कन्वर्ट कर लो या कंप्लीटली कोस के फॉर्म में कन्वर्ट कर लो। तो हम इसको चेंज कर लेते हैं, यहां पर इसको साइन के फॉर्म में कन्वर्ट कर ले, तो इसको क्या लिखा जाएगा, two minus two sine square x, okay, one minus cos square x क्या होगा, one minus sine square x, देख टू से मल्टीप्लाई कर दिया भाई, और three sine x minus three equal zero. तो यहां से क्वाड्रेटिक मिल जाएगी मेरे को टू साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है, और टू ये माइनस का टू और टू और माइनस थ्री माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, प्लस थ्री साइन एक्स और minus three equal minus three मतलब ये माइनस माइनस वन लिख लीजिए। ओके, तो this is the quadratic two sine square x minus three sine x और प्लस वन। क्या इस फॉर्म में इसको लिखा जा सकता है? बिल्कुल जी सर। ओके, ये क्वाड्रेटिक है और हर बच्चा क्वाड्रेटिक को सॉल्व करना अच्छी तरह से जानता है। इसके दो रूट्स हमें मिलेंगे, साइन एक्स की दो वैल्यू यहां से हमारे पास आ जाएगी, ठीक है। अब यहां से साइन एक्स की दो वैल्यू आप निकाल सकते हो, इसके फैक्टर माइनस थ्री एक्स, तो माइनस थ्री को आप ब्रेक कर लो, माइनस थ्री को ब्रेक करेंगे तो यहां से two sine x minus minus one, ठीक है, और यहां से मिल जाएगा एक साइन एक्स, ओके, तो टू साइन एक्स, तो that will be sine x equal half आ गया है, एंड और Sine x equal one आ गया, ठीक है। तो यहाँ से एंगल आप निकाल सकते हो साइन एक्स के कौन कौन से एंगल वन, हाफ पर और वन पर कौन सा थीटा होगा। तो बेटा हाफ यानी थर्टी डिग्री मिल जाएगा और 90 डिग्री पर वन होगा, यानी x 90 डिग्री भी मिल रहा है मेरे को और x कितना मिल रहा है 30 डिग्री मिल रहा है, और यहाँ से एक और मिल जाएगा वन बाई टू भी है। तो इसका एंगल इसके बीच में आपको देखना होगा, जीरो से 180 के बीच में कितने एंगल जो इसको सेटिस्फाई करेंगे। तो बेटा एक और आ जाएगा ना क्योंकि पॉजिटिव है हाफ, ठीक है। तो साइन एक्स फर्स्ट और सेकंड क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है, तो आप निकाल सकते हो 150। एक और एंगल यहां पर मिल जाएगा 150, 150, साइन 150 का वैल्यू कितना होगा वन बाई टू, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन यहां पर सेटिस्फाई हो रहा है, बाकी यहां ऑप्शंस गलत हैं, करेक्ट है। तो फर्स्ट ऑप्शन यहां पर आपका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था आपका, बहुत ही सिंपल ही सवाल है भाई, है ना, कोई डिफिकल्ट नहीं है। Y equal tan inverse x है ना, and z equal cot inverse x, दो फंक्शन है, है ना। और क्या पूछा है, dy by dz, that means इस फंक्शन के रेस्पेक्ट में इसका डेरिवेटिव पूछा गया है। तो जब दो डिफरेंट, अ, टाइप के फंक्शन हो बच्चों, दो डिफरेंट टाइप के फंक्शन हो तो उसका डेरिवेटिव कैसे करते हैं किसी के रेस्पेक्ट में, तो आपको सिंपल सी बात है भाई, इसका x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दो, ठीक है। x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो y इक्वल हमारे पास है भाई tan inverse x, got it. अब बेटा इसका dy by dx आपने निकाल लिया, तो one by one plus x square, got it, this is the first. और सेकंड is z equal दिया हुआ है कोट इनवर्स x, तो this is the dz by dx और ये minus one by one plus x square, this is the second equation. Now we, uh, we have to find out dy by dz. तो dy by dz हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, now divided by, uh, equation first by two, तो यहां से हमें मिल जाएगा dy by dz पूछा है तो this is the cancel out, तो माइनस वन मेरे को मिल जाएगा। तो माइनस वन है, yes, C options will be correct here. तो this is the simple question, okay, इसमें ज्यादा आपको टाइम वेस्ट नहीं करना इस तरह के क्वेश्चंस में। नेक्स्ट मूविंग टू 93, यस, इंटीग्रेशन से पूछा गया था ये, इंटीग्रेशन लॉग एक्स की पावर एन बाई एक्स। देखो कुछ बेसिक्स, बेसिक्स जो प्रॉपर्टी होती है लॉगरिथमिक की, वो कंफर्म आपको अच्छी खासी याद होनी चाहिए, उनको याद करके जाइएगा, ठीक है। प्रॉपर्टी यूज वाले सवाल भी डायरेक्ट पूछे जाते हैं, उनका यूज इंटीग्रेशंस और डेरिवेटिव में काफी यूज होता। तो लॉग एक्स, एक्स की power n divided by x, this is the integrations, okay. Now the, uh, using the property of logarithmic, तो लॉगरिथमिक की प्रॉपर्टी क्या है भाई, लॉग एक्स की पावर एन, तो ये, ये वाला चीज है ना, can I write n log x by x integration of this one, तो this is the simple part है ना, ये तो एनसीईआरटी बेस्ड सवाल हो गया भाई। Log x by x है तो आप log x को क्या कंसीडर कर लो, t कंसीडर कर लो, इसका डिफरेंशिएट यहां पर सब्स्टिट्यूट अप्लाई हो जाएगा, तो this is the part of ये हो गया one by x d x को रिप्लेस कर दो dt से, और बेटा यहां पर t एंड dt, तो what we have t dt that is t square by two and plus c.
It is the indefinite part. Okay, and t को यहाँ पर वापस से t हमने कंसिडर किया है log x, तो log x log x का whole square by two n, this one. अच्छा, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो रहा है बिल्कुल, जरा गौर से देखो, n log x का होल स्क्वायर कर देंगे, t का वैल्यू रिप्लेस कर दिए, this is the first option. Okay, next question है बेटा, देखो if a1 a2 a3 and so on n are in AP। अच्छा, ये जो टर्म्स चल रहे हैं ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में दिए हुए हैं। देखो बिटसेट में दो सवाल आपको सीक्वेंस सीरीज के मिलने वाले हैं, प्लीज आप सीक्वेंस सीरीज को अच्छे खासे तरह से पढ़कर जाना, ठीक है। Where a one, uh, a I is greater than zero बोला है for all I, then this is the value, इसका वैल्यू पूछा गया है। अब यहां सिंपल देखो, जो one by under root A one plus under root A two plus one by under root A two plus under root A three चल रहा है ना, तो इस तरह की सीरीज आ जाए तो आपको इनका रेशनलाइजेशन करके थोड़ा इसको सिंपल करते हैं, है ना। तो फर्स्ट वाला जो पार्ट है बच्चों, इसको क्या मैं इसका रेशनलाइजेशन कर दूं, one by under root A one plus under root A two given है, तो multiply with this A one minus A two under root A one minus A two, है ना। तो व्हाट वी हैव, तो under root A one minus under root A two and this is the a plus b, a minus b, a square minus b square. तो what we have, that is a one minus a two, correct है। तो दिस इज द पार्ट, है ना। ये फर्स्ट वाला टर्म से बेटा, ये फर्स्ट वाले टर्म्स को जब हमने सोल्व किया तो व्हाट वी आर गेटिंग, तो under root A one minus under root A two by A one minus A two, यहां तक बात क्लियर। सिमिलर इसका भी मैं रेशनलाइजेशन करूं तो मुझे क्या मिल जाएगा यार, इसका बात हो जाएगा भाई यहां से कितना आ जाएगा, under root A two minus under root A three और this is the A two minus A three, got it. तो A two minus A three. Similar continuous की बात करें तो आगे भी चलने वाला है, है ना। तो मैं इस सीरीज को इस फॉर्म में लिख सकता हूं, ओके कंप्लीट। तो यहां से फर्स्ट टर्म को हमने लिखा A one under root A two divided by A one minus A two, ठीक है, plus A two under root A three divided by A two minus A three and so on, continuous चल रहा है। This is the part of under root A N minus one minus under root N divided by A N minus one minus N. Is it correct, है ना? बात समझ में आ रही है यहां तक? ओके। अच्छा, थोड़ा सिंपल सी बात, जब ये टर्म्स एपी में है, A one, A two, A three AP में चल रहे हैं, क्या बच्चों ये जो नीचे चल रहा है दिस इज द पार्ट, है ना, ये क्या चल रहा है भाई यहां पर, ये क्या, ये क्या है, ये difference of consecutive two terms, और कॉन्जिक्यूटिव टू टर्म्स का डिफरेंस को हम किससे रिप्लेस करते हैं भैया, उसको क्या बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस, ठीक है। तो ये डी है ना, ये डी है ना, इक्वल ही तो है, ठीक है। तो डी है तो यहां से हम <clears throat> वन बाई डी तो बाहर आ जाएगा, कहना है, तो यहां से ये वन बाई डी बाहर ले लो, है ना, A two minus A one. अच्छा माइनस डी करके मैं लिख सकता हूं बेटा, A one minus A two, तो A two minus A one निकालते हैं, ठीक है। डी क्या होता है, यदि मैं इनका डी निकालूं तो मैं a two minus a one की बात करूंगा, a three minus a two की बात करूंगा, तो माइनस यहां से कॉमन ले लो, सबसे माइनस बाहर आ गया है, तो व्हाट वी हैव, तो देखो under root a one minus under root a two plus under root a two minus under root a three बचेगा। Now this part will be cancel, है ना, अंडर रूट ए वन से, अच्छा ये वाला सेकंड पार्ट कैंसिल आउट हो रहा है, गौर से देखिए, जब मैं इनको ऐड करूंगा बच्चों तो minus under root a two minus, अच्छा ये प्लस वाले से कैंसिल हो गया, सिमिलर यहां से अंडर रूट ए थ्री वाला चलेगा, पॉजिटिव से नेगेटिव कैंसिल हो रहे हैं, सारे टर्म्स कैंसिल हो रहे हैं, तो what we are getting under root a one and last term, है ना, यही बचेगा। क्लियर चीज? तो मैं यहां से लिख सकता हूं भाई under root a one minus under root n, और नीचे कितना हो गया डी, तो हमने बाहर निकाल लिया। ओके, अब आगे यहां पर हमें किस तरह से सोल्व करना है ये जरूर ध्यान देना है, बिकॉज डी तो हमें पता लग गया है डी क्या है यहां पर भाई, ठीक है। अब ये चीज हो गई, क्या इसका रेशनलाइजेशन करके हम फिर से चेंज कर सकते हैं? बिल्कुल जी, है ना। इसका रेशनलाइजेशन कर दूं तो माइनस वन अपॉन डी, क्या मैं ऐसे लिख लूं बेटा यहां पर, इसका रेशनलाइजेशन किया हुआ है, ठीक है, तो इसका रेशनलाइजेशन करेंगे तो ये वाली फॉर्म्स यहां पर क्रिएट हो जाएगी। ओके, बात समझ में आ रही है यहां तक। अब इसको आगे किस तरह से चेंज करना है ये कर सकते हो भाई, है ना। इस तरह से चेंज करोगे तो मैं लिख लूंगा यहां पर माइनस वन बाई डी और this one, this is the first term. क्या ये फर्स्ट टर्म है? बिल्कुल जी, है ना। ओके ओके, यहां से फॉर्म्स क्या क्रिएट हुई, ठीक है, हाँ, तो यहां से ए वन और ए, ए वन और ए एन की जगह this is the first term, ये फर्स्ट टर्म है और this is the last term, ये लास्ट टर्म है। क्या सीरीज का लास्ट टर्म निकाला जा सकता है? अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का लास्ट टर्म आप यहां रखना, ठीक है, यहां पर पुट कर दोगे और this is the first term, ये फर्स्ट टर्म है, ठीक है। जब इसे सोल्व करेंगे कंप्लीटली फाइनली तो हमारे पास आंसर जो मिलेगा कैंसिल होकर माइनस वन बाई डी, तो ये चीज जो डी से डी तो कैंसिल हो जाएगा, n minus one upon under root a one plus under root a one, तो n minus one C option इसका करेक्ट है बेटा, है ना, समझ में आ रहा है। आगे और सोल्व होगा, ए वन की जगह ए रखोगे वापस से, और ये लास्ट टर्म है, लास्ट टर्म क्या हो जाएगा a one plus n minus one d करके, ठीक है, वो रिप्लेस करना है और यहां से कुछ टर्म कैंसिल होकर तो फाइनल हमारे पास मिल जाएगा n minus one under root a one plus, ठीक है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। ये अच्छा सवाल था थोड़ा, ठीक है। यस, नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में क्या बोला है, आपको क्या निकालना है, if a, uh, one A and P are in AP, ठीक है, वन जी और P are in GP, okay, this is the arithmetic progression, ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन के अंदर है, बात समझ में आ रही, और ये जीपी के अंदर है ना। जब ये वन ए ये एपी में है। ओके, जब एपी में है तो यहां से हम क्या लिख सकते हैं, 2 टाइम्स ऑफ 1 प्लस पी, ठीक है, ये लिखा जा सकता है। ओके, और बेटा 1 जी और पी ये किसमें है, जीपी में है, तो यहां से हम क्या निकला, निकाल सकते हैं भाई, जीपी में है तो that means G square equal P into 1, rule होता है भाई, है ना, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में 3 नंबर है तो जी स्क्वायर बीच वाला टर्म का स्क्वायर फर्स्ट और लास्ट टर्म के प्रोडक्ट के बराबर होगा, ये जीपी में हो गया। गॉट इट। अब, अ, कंडीशंस क्या होगी, यहां पर ऑप्शंस जो दिए हुए हैं, that means 1 plus two A square plus G square. Okay, P बिल्कुल नहीं आ रहा, पी को एलिमिनेट करना है, राइट। तो पी का वैल्यू बेटा ये हो गया ना, पी का value G square, can you replace this in this equation. Now, uh, I am getting here, uh, two A one plus this is the G square and 1 plus G square minus two A equal 0। क्या, uh, इसमें से ऑप्शन है 1 plus G square, 1 plus G square, 1 plus G square minus 2, यानी डी ऑप्शन करेक्ट हो रहा है। ओके, 1 minus two A plus G square correct है। बस थोड़ा सा यहां से हमें रीचेंज करके आंसर फाइंड आउट करना है। गॉट इट, ठीक है। ये प्रोग्रेशन से रिलेटेड सवाल है, तो प्रोग्रेशन से आपको याद होना चाहिए भाई, अर्थमेटिक एम, अर्थमेटिक मीन से रिलेटेड सवाल जरूर करके जाइएगा। ज्योमेट्रिक मीन क्या है, हार्मोनिक मीन क्या है, ठीक है, वो आपको आना चाहिए। नेक्स्ट इज क्वेश्चन, ठीक है। अच्छा, D by D X cos inverse, ये भी सिंपल है, डोमेन की बात कर रहा है, यहाँ पर डोमेन ही पूछा गया बेसिकली, है ना। <clears throat> क्या आप डोमेन निकाल सकते हो इसका, minus one upon under root one minus x square, तो आपको पता है ना बेटा यहां पर, ठीक है, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो वन माइनस एक्स स्क्वायर क्या होना चाहिए भाई, अच्छा जीरो के इक्वल तो होगा नहीं, ठीक है, पॉजिटिव होना चाहिए। पॉजिटिव होगा तो दैट मीन्स ये एक्स स्क्वायर हो गया, मॉड एक्स यहां पर ये 1 हो गया, और mod x equal less than 1 है तो दैट मीन्स ये आंसर कितना होगा यहां पर सी, यानी कि ये बीच हो जाएगा माइनस वन से कहां से कहां तक भाई, यहां से बात करें तो ये हो जाएगा इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि 1 इंक्लूड नहीं करेंगे, यहां से 1 इंक्लूड कर लेंगे तो ये दिक्कत हो जाएगी भाई। ये फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, माइनस वन से plus one. Mod x equal less than equal 1 होता है तो ऑलवेज आपको पता है थ्योरी भाई, है ना, ये माइनस ए से हम बात करते हैं, यहाँ प्लस ए के बीच में यदि मॉड एक्स लेस देन ए की पूछा गया है। ओके, सिंपल ही था ये सवाल भाई। नेक्स्ट वाला, अच्छा, the area bounded by the curve y square equal nine x and the line x equal 1, x equal 4, y equal 0 in the first quadrant. First quadrant में एरिया पूछा गया और ये एनसीईआरटी में इस तरह के सवाल आपने किए होंगे काफी सारे, ठीक है। तो एरिया किस तरह से फाइंड आउट करोगे यार, ये एक पैराबोला को तो डिनोट कर रहा है ना, ये कौन सा पैराबोला है? अब बेटा पैराबोला है तो इसका ओपन किधर होगा, ठीक है, तो यहाँ से y square equal nine x, ठीक है, एक्स एक्सिस के पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ ओपन हो जाएगा। ओके, अब लाइन दिया हुआ x equal one, this is the x equal one और this is the x equal four and this is asking for in the first quadrant. तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में एरिया पूछा गया है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में एरिया पूछा गया तो हमें तो बस इतना सा एरिया की बात करनी है। ओके, ये एरिया पूछा गया है इस पार्ट का, तो इसी का एरिया निकालना है। तो इसी का एरिया निकालने के लिए आपको लिमिट पुट करनी पड़ेगी। This is the one, this is the four. Okay, इसके बीच में हमें ये एरिया फाइंड आउट करना है। तो बहुत ईजी है ना, आपको इंटीग्रल्स कर दो इसका। तो बिटवीन वन टू फोर की बात करूंगा और यहां से y d x, y d x लिखा जाएगा, है ना। तो दिस इज द एरिया और एरिया इक्वल ये वन से फोर हो गया है, y का वैल्यू यहां से निकालेंगे three under root x d x होगा। गॉट इट? यहां से यहां तक का एरिया हमारे पास आ जाएगा इंटीग्रेशन, ठीक है। अब बच्चों रूट एक्स थ्री तो बाहर आ जाएगा, जब ये थ्री बाहर ले लिया है तो यहां से कितना आ जाएगा इसका x की power three by two and also three by two और वन टू फोर की बात हो जाएगी। जब इसे सोल्व करेंगे कंप्लीटली तो ये थ्री और ये टू बाई थ्री तो होगा बाहर, और x की जगह फोर की power three by two minus one की पावर थ्री बाई टू कर देना और इसे सोल्व कर लीजिएगा। फोर की पावर थ्री बाई टू, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो चुका है तो टू बचेगा और यहाँ से टू एट माइनस ये फोर की पावर थ्री बाई, बाई टू कितना हुआ एट, ठीक है, माइनस वन कर दीजिए तो ये हो गया फोर्टीन, सेवन टू जा फोर्टीन। बी ऑप्शन करेक्ट है बेटा। एरिया अंडर वाले सवाल जो है ना आप कर सकते हो इजीली और बहुत ही सिंपल भी होते हैं, ठीक है। आपको सिर्फ इंटीग्रेशंस का अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए, बेसिक्स फॉर्मूले इंटीग्रेशंस के याद होना चाहिए, प्रॉपर्टी बेस्ड सवाल भी डायरेक्ट आपसे पूछे जा सकते हैं। Okay, next the value of lambda for which the circle this one intersect the circle this one orthogonally. अच्छा अच्छा, यहाँ ऑर्थोगोनली यहाँ पर बात हो रही है, ऑर्थोगोनली आपको पता होना चाहिए। यदि दो आ, दो circle, this is the two types of circle, okay. Orthogonally का मतलब वो 90 डिग्री पर कट कर रहे हैं और 90 डिग्री पर कट कर रहे हैं तो उसका डायरेक्ट रूल होता है। क्या डायरेक्ट रूल होता है बच्चों, आपने पढ़ा होगा कि दो ऑर्थोगोनली कट कर रहे हैं दोनों सर्कल, ठीक है, ऑर्थोगोनली। जब ऑर्थोगोनली कट कर रहे हैं भैया तो आपको पता है ना two G one G two plus two F one F two equal C one plus C two, ये आपको मिलने वाला है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट रूल है यार, ये इंपॉर्टेंट रूल है, ये जरा ध्यान रखना है। जब दो सर्कल इंटरसेक्ट करें तो two G one G two plus two F one F two plus equal C one plus C two होगा। अब यहां दो इक्वेशन दी हुई तो दोनों इक्वेशन से आप जी वन जी टू का वैल्यू निकाल सकते हो। आपको जनरल इक्वेशंस कंपेयर कर लोगे तो टू जी यहां से कंपेयर टू लेमड़ा एक्स की जगह बैठा हुआ है, टू से टू कैंसिल हो गया, ठीक है। अच्छा टू जी एक्स होगा तो एक्स एक्स कैंसिल हो गया, जी का वैल्यू लेमड़ा आ चुका है, जी वन मान लो इससे निकालना है, इसी तरह जी टू निकालोगे इससे निकालोगे टू आ जाएगा जी टू का वैल्यू, ठीक है, ये निकाल लिया। इसी तरह से आपको निकालना है यहां से एफ वन, एफ वन यहां से निकालोगे तो एफ वन बेटा टू एफ वाई इसके इक्वल कर लो तो थ्री मिल जाएगा मेरे को एफ वन, ठीक है।
एफ वन मिल गया थ्री, और यहाँ से एफ टू भी आपको मिल जाएगा भाई, एफ टू कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, सी वन कितना हो गया, वन हो गया। कंपेयर करके देखो भाई ये जीरो हो गया, ठीक है। अब सारी वैल्यूज आपने निकाल ली, तो सारी वैल्यू कहाँ रख दो, यहाँ रख दो। क्या फाइंड आउट कर सकते हो, लेमडा ही तो पूछा है ना, तो लेमडा निकाला जा सकता है यार, बहुत सिंपल है, इससे यहाँ पर आ रहा है, तो आप वैल्यू पुट करोगे तो यह कितना बन गया यहाँ से four lambda plus six equal one, ठीक है, कंप्लीट यहाँ रखोगे तो फोर लेमडा प्लस सिक्स आ जाएगा, ठीक है, four lambda plus six equal one हो जाएगा, तो लेमडा इक्वल कितना आ गया बच्चों यहाँ से माइनस फाइव बाई फोर। क्या यही आंसर आया था आपका, माइनस फाइव बाई फोर है, बिल्कुल सी ऑप्शन करेक्ट है, सी ऑप्शन यहाँ पर राइट है। ओके, तो रूल्स क्या है, सवाल करने का तरीका क्या हुआ कि आपको ऑर्थोगोनली पढ़ा हुआ है, बट बच्चों आपके दिमाग में ये याद है, ये थ्योरम याद है भाई, ये फॉर्मूला याद है, ठीक है, तभी आप कर सकते हो, अदरवाइज फिर आप उलझ जाओगे, लॉन्ग मेथड से करोगे तो टाइम आपका वेस्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। If f dash equal x tan inverse x then f dash one पूछा है, बहुत ही सिंपल सा प्यारा सा सवाल है, हर बच्चा इसे कर सकता था, ठीक है। एफ डैश वन की तो बात कर रहा है ना, तो डायरेक्ट रखना है, ऑलरेडी यहाँ डेरिवेटिव दिया हुआ बेटा एफ डैश वन, ठीक है, तो वन रखा यहाँ पर one, okay, F dash one ही तो रखना है ना, वन इंटू और टेन इनवर्स वन, अच्छा रुको रुको, ये, अ, f dash one into tan inverse one लिखेंगे तो this is equal pi by four. Okay, क्या ऑप्शंस में यहां पर जो दिया हुआ है, ओ हो हो, या मिस्टेक दिया हुआ है, मिस्टेक मिस्टेक सॉरी, यहां क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, ऐसा तो नहीं हो क्योंकि पाई बाई फोर तो नहीं दिया हुआ है, यहाँ एफ डैश नहीं है, ये एफ ऑफ एक्स होना चाहिए और this is the x tan inverse x, f of x होगा, करेक्ट सवाल ये है, बट आपने किया है तो नन ऑफ दिस लगा दो, वो भी सही होगा इसके अकॉर्डिंग, बट सवाल में जो ऑप्शंस दिए हुए हैं pi by four plus half, pi by four minus half, तो आप कर सकते हो इजीली भाई। यहां से इसका डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, तो इसका डिफरेंशिएट आपने जब किया तो f dash of x equal x tan inverse x को छोड़ दिया, one by one plus x square, now tan inverse को छोड़ दीजिए, एक्स का कितना वन हो गया, तो x by one plus x square and this is the tan inverse x, this is the f dash of x मिला है। अब x by one plus x square plus tan inverse x, अब इस पर वन का वैल्यू पूछा जा रहा है, वन यहां से रिप्लेस कर देंगे, जब वन रिप्लेस करेंगे तो बच्चों मेरे पास अब आंसर मिल जाएगा। तो this is the, this is the one by two मिल गया है, प्लस ये पाई बाई फोर मिल गया है, तो this is the answer. Okay, तो pi by four plus half यानी कि फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, बट यदि आपने किया है तो नन ऑफ दिस वहां पर करेक्ट माना जाएगा यदि इसी तरह का सवाल, बट यहां पर प्रिंटिंग मिस्टेक है। Okay, we are admit. Next question, the distance of point this is from the plane. अच्छा, प्लेन से डिस्टेंस निकालनी बहुत ही सिंपल है, formula based, again this is the based on formula, three D वाले चैप्टर से पूछा गया प्लेन से पॉइंट की distance, this is the plane, ये प्लेन है, ठीक है, इसकी डिस्टेंस निकालनी बच्चों टू फाइव एंड माइनस थ्री से, और ये क्या है, प्लेन है, और प्लेन को यदि मैं इसको कार्टेशियन फॉर्म में कन्वर्ट कर लूं, this is the vector form, और इसको कन्वर्ट किया कार्टेशियन फॉर्म में, तो what we are getting here, that is the six x minus three y plus two z और minus four that is equal zero, है ना। कार्टेशियन में थोड़ा इजी हो जाएगा, है ना। डिस्टेंस फॉर्मूला यूज कर लोगे किसी पॉइंट से प्लेन के बीच के, जब डिस्टेंस फॉर्मूला यूज करूंगा कहां से, इस पॉइंट से, तो this is the D modulus के अंदर ये पॉइंट रिप्लेस करना होता है एक्स वाई जेड की जगह, ये वाला पॉइंट है ना, X one Y one Z one. तो बच्चों यहां से रखूंगा तो ये कितना हो गया, ट्वेल्व हो गया, ठीक है, माइनस फिफ्टीन हो गया है, ओके, ये माइनस का सिक्स हो गया, माइनस फोर, और ये अंडर रूट के अंदर चलेगा भाई, थर्टी सिक्स हो गया, इसका नाइन हो गया, इसका फोर हो गया। तो यहां से जब सोल्व किया तो ये कितना हुआ, बारह माइनस माइनस चार, छह माइनस चार, तो that will be minus thirteen. Okay, ये प्लस का थर्टीन हो जाएगा और नीचे कितना होगा थर्टी सिक्स और ये नाइन सेवन, ऐसा ऑप्शन है, यस। सेकंड ऑप्शन यहां करेक्ट हो जाएगा थर्टीन बाई सेवन, बिल्कुल करेक्ट है भाई, बी वाला राइट है। ओके, नेक्स्ट वाला, this is the comes from probability, probability वाले चैप्टर से आया बच्चों, है ना। Bag P contain six red और सिक्स ब्लू बॉल्स, है ना। I am bag Q and contain five red और six blue balls. Okay, a ball is transferred from bag P to bag Q and then a ball is drawn from bag Q. What is the probability that the ball drawn, ठीक है, ball drawn is blue. समझना इस चीज को, यह एनसीईआरटी बेस्ड सवाल है और इस तरह के सवाल आपने एनसीईआरटी में पढ़े हुए हैं, बिकॉज यहां पर कॉन्सेप्ट क्या यूज होने वाला है समझो। अरे दो बैग दिए हुए हैं बच्चों, है ना, we have two bag, this is the P and Q, and P bag contain six red, this is the six red ball and four blue balls, right? और बैग Q content five red, तो this is the five red and six blue ball. यहां तक क्लियर है चीज। अब काम क्या हो रहा है, a ball is transferred from bag P to bag Q. तो बच्चों यहां से बैग P के अंदर हाथ डाला और यहां से एक बॉल निकाली और कहां डाली गई, बैग Q के अंदर। तो हो सकते हैं दो कलर की बॉल है, रेड और ब्लू। तो हम यहां दो इवेंट्स, दो डिफरेंट इवेंट कंसीडर कर लेते हैं। लेट इवन इवेंट्स यहां पर बोला जा रहा है कि बॉल इज ड्रॉन ट्रांसफर, है ना, ट्रांसफर टू बैग Q, ठीक है। तो हम यार रेड बॉल को कंसीडर कर लेते हैं भाई, है ना। And event E two that is indicate for the blue balls. Okay, ये ब्लू बॉल्स को बता रहा। तो बच्चों आपको ये बात तो समझ में आ गया होगा कि पी ऑफ ई वन क्या होगा, उसकी प्रोबेबिलिटीज क्या होगी। जब प्रोबेबिलिटीज निकालेंगे, इससे यहां से ट्रांसफर कर रहे हैं तो हमें रेड बॉल क्या बता रहा है, तो रेड बॉल कितना है, सिक्स है, टोटल बॉल कितना हो गया, टेन हो गया। और पी ऑफ ई टू भी आप निकालोगे तो पी ऑफ ई टू कितना है, ब्लू बॉल्स को बता रहा है, तो फर्स्ट पी वाले बैग में कितना है, फोर है, और टोटल कितना है, टेन है।
ओके, अब एक चीज हुआ, ये तो बॉल तो आ गई, अब ball is transfer P to Q, then a ball is drawn from bag Q. अच्छा, यहाँ से ट्रांसफर करने के बाद अब क्यू के अंदर से हमने एक बॉल निकाली, तो उस बॉल के क्या चांसेस होंगे ब्लू होने के, तो ब्लू बॉल के चांसेस समझो, ठीक है भाई, ब्लू बॉल के बेटो एक, एक कॉमन इवेंट हो गया ए, ठीक है, ये blue ball, drawing the ball is blue ball, ठीक है, ब्लू बॉल हम कंसीडर करते चल रहे हैं। अब ब्लू बॉल को बता रहा है, तो ब्लू बॉल को बता रहा है तो यहाँ से ब्लू बॉल निकालनी है, तो P of A by E one की इवेंट्स की बात करेंगे, that is the conditional probability. E one event हो चुका है, ई वन हमने कंसिडर किया रेड बॉल को, और ए बॉल ब्लू बॉल को बता रहा है, तो रेड बॉल इसमें कितनी हो गई थी, एक बॉल सिक्स हो गई थी, लेकिन ब्लू बॉल तो कितनी है उसके अंदर सिक्स ही, six by twelve, total ball कितनी हो गई, ट्वेल्व हो गई बैग क्यू के अंदर। और bag next P of A by E two भी तो हमें फाइंड आउट करना है, तो ई टू मतलब हमने ब्लू बॉल यहाँ से ट्रांसफर की थी, तो ब्लू बॉल्स कितनी हो गई, सेवन हो चुकी है, और टोटल बॉल कितनी हो गई, बारह हो गई, तो सेवन बाई ट्वेल्व, ठीक है। अब बेटा ये आपको पता है ना, ठीक है, थ्योरम ऑफ टोटल प्रोबेबिलिटी यहाँ पर लग जाएगी, है ना, ठीक है। तो आप क्या करोगे, पी ऑफ हमें ए निकालना है, तो इसको मल्टीप्लाई कर लो, six by ten into six by twelve plus, और यहाँ से फोर बाई ये कर लो, इसे सोल्व कर लीजिए, ठीक है। सोल्व करने के यहाँ से कैंसिल आउट हो गया, ठीक है, कैंसिल कर लो, तो, अ, एट एलसीएम कितना, एट बाई फिफ्टीन, इसका आंसर मिल जाएगा एट बाई फिफ्टीन, ओके, तो एट बाई फिफ्टीन इसका आंसर होगा। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, ये base theorem, theorem of total probability से रिलेटेड सवाल पूछा गया है, okay. Next, if ABC are positive number then least value of this one. अच्छा, ABC are positive numbers, ABC क्या है यहाँ पर, पॉजिटिव नंबर्स है, और A plus B plus C और इनका product one by A, one by B plus one by C. अच्छा बेटा ये देखो, जब लिस्ट वैल्यू पूछा जा रहा है तो यहाँ पर यदि मैं बात करूँ, okay, M greater than H M होता नहीं होता, है ना, अर्थमेटिक मीन ग्रेटर देन है भाई, ज्योमेट्रिक मीन से भी और हार्मोनिक मीन से भी। तो हम यहाँ कॉन्सेप्ट इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि तीन नंबर दिए हुए हैं और उनका अर्थमेटिक मीन मैं निकालूँगा, ठीक है, क्योंकि अर्थमेटिक मीन में इस तरह का फॉर्म बनता है। एच एम उनका हार्मोनिक मीन वन बाई ए वाला समथिंग बनेगा, क्योंकि अर्थमेटिक जो अर्थमेटिक उनका रेसिप्रोकल होगा वो किसमें होगा, हार्मोनिक मीन में होगा। अब यह बच्चों यदि मैं इसका, अ, A plus B plus C by three, this is the arithmetic mean, और ग्रेटर देन इक्वल, और यहाँ से कितना आ जाएगा इनका हार्मोनिक मीन तो हार्मोनिक मीन कितना हो गया, three by one by A कर लो, वन बाई बी कर लो, वन बाई सी कर लो, ऐसे निकलेगा, क्योंकि one by A plus one by B plus one by C का अपॉन थ्री करोगे तो वो थ्री तो ऊपर आ गया, ठीक है। तो this is the harmonic mean और this is the arithmetic mean. अब यहां से देखो तीन, ये प्रोडक्ट ही चल रहा है ना, गौर से देखो दोनों का प्रोडक्ट, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो what we have, A plus B plus C and one by A plus one by B plus one by C, okay, greater than equal nine हो चुका है। ओके, तो यहां से क्या हमें क्लियरिफाई हो रहा है, A plus B plus C और one by A, one by B, one by C का प्रोडक्ट ग्रेटर देन इक्वल नाइन है, तो लिस्ट वैल्यू कितनी होगी इसके, नाइन हो गई। लिस्ट वैल्यू कितनी होगी, नाइन हो जाएगी, करेक्ट है। चेक कीजिए क्या यही आंसर आ रहा था आप लोगों के, है ना, बिल्कुल। <clears throat> ओके, नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। If a is a real number then this one limit x approaching a modulus x minus a by x minus a पूछा गया है। अरे यार ये तो मॉड x का है ना, आपने इस तरह के बहुत सारे सवाल किए होंगे भाई, हाँ, लिमिट वाले x tends to zero वाला, तो इसका कितना आंसर आता है, x माइनस एक बार पॉजिटिव ओपन होगा, ठीक है, एक बार नेगेटिव ओपन होगा, तो limit when x approaching a plus, तो this is the x minus a और x माइनस ए की बात कर लेते हैं, ठीक है। अब यहां से यदि ये चीज हो गई तो ये तो पॉजिटिव तो कैंसिल आउट कर लो, और नेगेटिव वाले के लिए बात करेंगे x tends to a minus में, तो माइनस ये खुल जाएगा, ठीक है, ये माइनस माइनस बाहर लगा दो बच्चों, तो x माइनस ए और x माइनस ए, तो ये माइनस वन आ रहा है, ठीक है। तो this is not the equal, both are not equal, तो लिमिट यहां पर एग्जिस्ट नहीं कर रही, तो नन ऑफ दीज वाला केस होगा, ठीक है, नन ऑफ दीज, करेक्ट है। मॉडुलस ऑफ z1, z2 और z, इनका मैग्नीट्यूड बराबर वन चल रहा है और दिस वन पार्टी, ओके। जरा सोचो भाई, ये प्रॉपर्टी बेस्ड सवाल हो गया इसका, है ना। अ, आपने मैग्नीट्यूड पढ़ा होगा कॉम्प्लेक्स नंबर का, ठीक है, ये इक्वल चल रहा है, तो यहां पर ये अच्छा ये वाली प्रॉपर्टीज है, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं कि mod of z one plus mod of z two individually इनको हम लिख सकते हैं, गॉट इट। अब बच्चों जरा देखो यार, ये वन बाई जेड वन लिखा है, क्या ये वन बाई जेड वन को कि जेड वन कॉन्जुगेट होता नहीं होता, ये कॉन्जुगेट के ही तो बराबर होता है ना। कोई कॉम्प्लेक्स नंबर ले लिया उसका कॉन्जुगेट निकालेंगे, ठीक है, कॉम्प्लेक्स नंबर वन बाई जेड, ठीक है, इसका वैल्यू इसके इक्वल होगा। सिमिलर वन बाई जेड को मैं लिख लूंगा जेड टू कॉन्जुगेट, इसी तरह सबको लिख लेंगे। तो यहां से हमारे पास क्या मिल जाएगा, माइनस, तो दिस वन, इसको मैं लिखूंगा मोड ऑफ जेड वन, ठीक है, अच्छा माइनस ओपन कर दूं, ठीक है, ओके, समझ में आ रही चीज? जेड वन इनको डिफरेंट डिफरेंट लिखा जा सकता है, सबके इंडिविजुअली प्रॉपर्टी बेस्ड सवाल है। वन बाई जेड वन को इसको इसके इक्वल कर दीजिए। अब ये, ये चीज आपको ये भी पता होगा, मैग्नीट्यूड जेड और magnitude Z conjugate of Z दोनों का मैग्नीट्यूड क्या होगा, बराबर होता है। बराबर होता है तो ये चीजें सेम होगी, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास सारा कट कटा कर क्या मिल जाएगा भाई, जीरो मिल जाएगा। सारे टर्म्स कैंसिल हो गए, जीरो हो जाएंगे। ठीक है, ये प्रॉपर्टी बेस्ड है, इसमें ज्यादा आपको सोचना नहीं है। The value of this one, it is, uh, also simple question. Okay, sine n pi यहाँ पर पाई बाई फोर है, तो डेफिनेटली इसका आंसर वन अपॉन रूट टू होगा। ठीक है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट है, एन के लिए कोई से भी इंटीजर रखो, ठीक है, pi by four. If A C B are G P then the area of the triangle formed by the, this is line coordinate axis. Coordinate axis के द्वारा इस पे भाई जो, अ, कटिंग की है ना, इंटरसेप्ट चल रहा है, तो इस लाइन के इंटरसेप्ट पॉइंट ये हो जाएगा, और यहां से इसका पॉइंट क्या जाएगा, यदि मैं y की जगह जीरो रख दूं तो माइनस सी, अच्छा value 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 minus c by a x equal plus b y plus c equal zero है। तो यहां हमें लाइन का इक्वेशंस या ग्राफ बनाए तो x plus b y plus c, तो x की जगह जीरो पुट कीजिए, तो x की जगह जीरो पुट किया तो what we have, तो बी वाई और ये माइनस सी बन जाएगा, और y का इक्वल कितना है, minus c by b, this is the part. Okay, और बच्चों यहां से यदि x का वैल्यू निकालें तो y की जगह हमें जीरो पुट करना पड़ेगा, तो x equal minus c by a, यही मिलेगा मेरे को। ठीक है, तो दोनों ही नेगेटिव हैं, ठीक है नेगेटिव है, तो ये पार्ट कहाँ बन जाएगा, दोनों नेगेटिव है तो इस वाले में बन जाएगा। ठीक है, यहाँ वाली लाइन बन जाएगी। और इसका एरिया फाइंड आउट किया है, ये एरिया पूछा है ना, एक ट्राइंगल बन गया, इसका एरिया निकाल सकते हो, ये माइनस सी बाई ए हो गया, this is the minus c by a, और ये क्या हो गया माइनस सी बाई बी। तो इसका एरिया फाइंड आउट करना है, तो इसका एरिया फाइंड आउट कर लो भाई, a half into base into height, तो base into height minus c upon a into minus c by b, तो बेटा यहां से कितना आ गया हाफ, और ये c square equal a b. But ऐसा कोई ऑप्शंस नहीं है, बट इसने एक और कंडीशंस दी हुई है, उस कंडीशंस का यूज करना है, बिकॉज यहां पर इसने ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन इंसर्ट कर दिया। जब ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन डाला हुआ है तो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन ए सी बी की बात कर रहे हैं, तो बच्चों यहां से यदि मैं निकालूं ये तीन नंबर, अ, किसमें है ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में, तो c square equal a b होगा नहीं होगा, और c square equal a b है तो वी हैव रिप्लेस दिस, तो हाफ यहां पर ए बी रिप्लेस कर दो, ए बी रिप्लेस कर दो, ये कैंसिल आउट हो गया, तो व्हाट वी आर हाफ, तो वन बाई टू इसका आंसर हो जाएगा। एरिया क्या मिल जाएगा, वन बाई टू हमारे पास आ जाएगा।
F1, okay, F2 and P F1 plus mod, okay, जरा सोचो इस सवाल में, ये आपको पता लग गया होगा भाई ये कॉनिक सेक्शन से पूछा गया है ना, कॉनिक सेक्शन पूछा गया है तो आपको ये भी पता है कि यहाँ पर three by, comma four, okay okay okay, zero zero. Conic section क्या होता है रूल देखो, यदि इलिप्स की बात करें, ये इलिप्स हो गया तो बेटा यहाँ पर दो होते हैं ना, दो फोकस होंगे, ओके, किसी पॉइंट्स पर होगा ये वाली चीज या कोई पॉइंट होगा, तो इनके डिस्टेंस की बात की जा रही है। अब डिस्टेंस हम निकालेंगे तो डिस्टेंस कैसे निकालोगे इसका, डिस्टेंस आप पता कीजिए भाई क्या डिस्टेंस होगा इसका। क्या मैं यहां से चेक कर सकता हूं P F one plus P F two, ठीक है, और ये मेरे को कितना मिल जाएगा भाई, इक्वल टेन। डिस्टेंस निकाल सकते हो, ठीक है, ये तो हो गया मान लो जीरो जीरो मान लो थोड़ी देर के लिए, इसको थ्री कोमा फोर है, इसकी डिस्टेंस निकाल ली और इसकी भी डिस्टेंस निकाल ली हमने, तो ये कितना हो जाएगा मैक्सिमम टेन हो गया, और यहां से टेन हो गया तो this is the, okay sorry sorry sorry, ये दिया हुआ है, और वैल्यू इसकी निकाल ली इस बीच के वाले की, क्योंकि एफ वन और एफ टू चल रहा है, और then locus of P, locus P, P का लोकस क्या बनेगा भाई, इलिप्स वाला, स्ट्रेट लाइन वाला, हाइपर, स्ट्रेट लाइन तो बिल्कुल नहीं बनेगा, ठीक है, दो तो गलत है यहाँ पर, बी और डी तो नहीं होगा, आंसर ए या सी में से हो सकता है, पर आंसर ए सी में से ये तो गिवन है चीज, दोनों का सम कितना टेन आ रहा है, और इससे यदि लेस देन ग्रेटर देन की बात करें तो उसमें बात समझ में आती है। तो यहां से यदि बेटा एफ वन और एफ टू निकालो यार, ये चीज चेक करो, दोनों के बीच के डिफरेंस कितनी आ रही है भाई, अच्छा थ्री और फाइव, तो ये पांच आ गया इसका, ठीक है, तो ये प-, फाइव आ गया है यदि डिस्टेंस की बात करें तो यहां से टेन ग्रेटर देन फाइव है, okay okay okay, ten greater than five है तो इलिप्स होगा, इसमें क्या बन जाएगा इलिप्स वाला, क्योंकि ये दोनों डिस्टेंस, ठीक है, इन दोनों डिस्टेंस का सम यदि इन दोनों के पॉइंट्स के डिस्टेंस से ज्यादा आता है तो इलिप्स बनेगा, ठीक है, यदि कम बराबर आ जाए तो हाइपरबोला बनता है, सॉरी पैराबोला बनेगा, और यदि ज्यादा आता है तो हाइपरबोला बनेगा, ठीक है, ये जरूर आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट वाला, the length of latus rectum of the parabola which has focus minus one comma one and directrix is, directrix पूछा है ना, length of latus rectum of parabola, okay easily कर सकते हैं भाई, length of latus rectum of parabola which has focus, तो ये भी फॉर्मूला है आपको। देखो जब आपने पैराबोला पढ़ा होगा तो पैराबोला में क्या होता है, लेटस रेक्टम, ठीक है, जो पास हो रहा है, ये पैराबोला हो गया मान लो, लेटस रेक्टम क्या होगा, जो फोकस से पास होगा, ठीक है, और डायरेक्ट्रिक्स इसकी यहाँ पर होगी। तो अब इन द डायरेक्ट्रिक्स is, ठीक है, इसका इक्वेशन दे दिया है four x plus three y minus twenty four equal zero, और length of latus rectum of the parabola which has focus, इसका फोकस भी यहाँ होगा माइनस वन सेवन, ठीक है। तो बेटा ये वाली चीज बात कर रहे हैं। अब ये चीज निकालेंगे तो टू टाइम्स ऑफ टू, इसके लिए जो डिस्टेंस होती है two times of distance of focus from directrix, यही होता है कि नहीं, यही तो करेंगे भाई। अब ये डिस्टेंस आप निकाल सकते हो किसी पॉइंट्स की किसी लाइन से, तो बहुत ही सिंपल है भाई, टू टाइम्स ही तो करना है, और इसकी डिस्टेंस आप निकालोगे फोर इंटू माइनस वन कर दोगे, प्लस थ्री इंटू वन कर दोगे, और माइनस का कितना है ट्वेंटी फोर है, और divide by this is the under root four, यानी सोलह और तीन यानी नाइन यानी कि फाइव, फाइव आ जाएगा, करेक्ट है। इसे सोल्व कर लीजिए, माइनस का फोर हो गया, प्लस का थ्री हो गया, तो माइनस का पच्चीस बन जाएगा, ऊपर पच्चीस और ये कैंसिल हो जाएगा पांच, तो पांच को दो से मल्टीप्लाई करो तो मेरे पास मिल जाएगा दस, तो डी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। ओके, नेक्स्ट वाला है let, uh, this is the greatest, box वाला है ना, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को बता रहा है, और दिस वन, और ये दो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स और g of x, then value of this one. अच्छा, यहां पर एफ जी ऑफ एफ ये लिखा हुआ है बच्चों, g of eight by five है माइनस जी ऑफ, हाँ, अब जी ऑफ एट बाई फाइव है तो आप निकाल सकते हो इस फंक्शन के लिए जी ऑफ फंक्शंस। यहाँ पर जी ऑफ एक्स कितना है, मॉडुलस ऑफ एक्स, जब मॉडुलस ऑफ एक्स है तो बेटा इसमें तो सा-, डायरेक्ट हो जाएगा eight by five, eight by five आ गया तो यहाँ रखो एट बाई फाइव, तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर कितना निकलेगा, अच्छा ग्रेटेस्ट इंटीजर एट बाई फाइव का बताइए भाई, अरे कितना आ जाएगा, वन ही तो आ जाएगा ना प्लस में, तो ये तो वन हो गया माइनस, इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, जब इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर निकालेंगे माइनस का, तो माइनस एट बाई फाइव का ग्रेटेस्ट इंटीजर ध्यान दो भैया माइनस टू होता है, ये ध्यान रखना, माइनस वन पॉइंट समथिंग बनेगा तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस टू बनेगा, और माइनस टू रखूंगा तो यहाँ ओके मॉडुलस की वजह प्लस हो जाएगा तो वन माइनस टू बन जाएगा, वन माइनस टू आ जाएगा, यहाँ माइनस टू कितना माइनस वन होगा। अरे इसका आंसर डी करेक्ट है यार, है ना, सिंपल ही था बच्चों, है ना, कोई दिक्कत है इसमें? मेरे हिसाब से तो नहीं आनी चाहिए। Okay, the solution of differential equation, differential equation पूछा गया, सॉल्यूशन फाइंड आउट करना है, तो सॉल्यूशन किस तरह से निकालना है इसका भाई। अच्छा एक्स दिया हुआ, ये तो लीनियर डिफरेंशियल वाला पार्ट हो गया, तो dy by D x इसको हम इस फॉर्म में कन्वर्ट कर लें, y by x plus one और e की पावर थ्री एक्स और this is cancel out that we have x plus one. Linear differential equation तो p का वैल्यू कितना हो गया, माइनस एंड क्यू का वैल्यू ई की पावर थ्री एक्स और एक्स प्लस वन होगा बच्चों। ओके, आई एफ निकालना पड़ेगा मेरे को, तो आई एफ कितना होगा इसका, I F e to the power p, तो minus one upon x plus one d x, तो e to the power minus l n mod x plus one, तो माइनस को उधर भगा देंगे, वन हो जाएगा, तो one by x plus one इसका आई एफ मिल गया, है ना। और सॉल्यूशन, जनरल सॉल्यूशन आपको पता है कि y इंटू ये one by x plus one होगा इक्वल, यहां से q का वैल्यू भाई e की पावर थ्री एक्स और x प्लस वन चल रहा है इंटू आई एफ का value one by x plus one है, तो this is a cancel out और डी एक्स कर दोगे, इसका इंटीग्रेशन कर दो ना यार, e की पावर थ्री एक्स बचा, e की power three x by three हो गया, प्लस सी आप कर दीजिएगा तो y by x plus one. अब इसको किस तरह से मैनिपुलेट करके दिया हुआ है आप चेक कर सकते हो, आंसर आ चुका है, सॉल्यूशन बन चुका है। आप यहाँ क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, यदि इसी फॉर्म में दिया हुआ तो सेम ठीक है, नहीं दिया हुआ तो इसको बदल दो भाई, है ना। ई की पावर थ्री, थ्री वाई है ऐसा, तीन को इधर multiply three by x plus one, e की power three x plus c, yes C option, ये सी मतलब यहां पर थ्री हो जाएगा, उसको नया कांस्टेंट कंसीडर कर सकते हो, सी ऑप्शन यहां पर बिल्कुल राइट है। ओके, तो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशंस पूछे गए है ना, सॉल्यूशन आ जाता है, लेकिन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमें काम करना है, किस तरह से दिया हुआ है। Okay, yes, find the sum of this quantity one minus two plus three minus four plus five, ऐसे कंटिन्यूअस चल रहा है, ठीक है, फाइव, अच्छा थ्री माइनस फोर, यहाँ फोर आ गया तो यहाँ माइनस आएगा भाई, माइनस फाइव माइनस सिक्स होगा। अप टू फाइव हंड्रेड वन तक हमें इनका सम फाइंड आउट करना है, ठीक है। क्या होगा, ये तो इजीली हो जाएगा, आंसर मिल गया होगा आपको इसको, क्योंकि वन माइनस टू चल रहा है और फाइव हंड्रेड वन चल रहा है, तो आप बता सकते हो ये वन, वन माइनस टू ये माइनस वन हो गया और थ्री माइनस फोर कितना हो गया, ये भी माइनस वन हो गया मेरे को, ठीक है। और सारी चीजों को अभी ऐड करेंगे तो बच्चों यहां से कितना मिल जाएगा, ये देखो पेयरिंग करा लो, पेयरिंग, तो ये माइनस वन मेरे को मिल गया, यहां से माइनस वन मिल गया, यहां से माइनस वन मिल गया, अप टू, अप टू कहां तक की बात करूं मैं, टू फिफ्टी टाइम्स होगा, क्योंकि दो सौ पचास होगा तो पांच सौ टर्म्स हैं, ठीक है, पांच सौ हो जाएंगे दो बार, क्योंकि पेयरिंग कर ले तो आधा कर दिया, एक और यहां पर क्योंकि दो सौ, पांच सौ एक है तो यहां से एक, अ, पांच सौ एक वाला टर्म्स बचा रहेगा, ठीक है, मैंने पांच सौ वाले निकाल ले यहां से यहां तक। ओके, अब इनका सम फाइंड आउट करो भाई, कितना सम हो गया इसका, माइनस का टू फिफ्टी, माइनस का टू फिफ्टी हो गया और फाइव जीरो वन, और इसे सॉल्व करेंगे तो यहां कितना आ जाएगा two five one. B option correct है, इसमें कोई दिमाग, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं था भाई, है ना, इजीली सोल्व हो जाता है इसका। लिमिट बेस्ड वाला सवाल, लिमिट एक्स अप्रोचिंग इनफाइनाइट है और this is the equal part, equal पूछा है तो यहां पर दिया हुआ है भाई लिमिट एक्स अप्रोचिंग इनफाइनाइट और x minus under root x square. बच्चों यदि ये डायरेक्ट रखोगे तो इसमें दिक्कत हो रहा है, इसका रेशनलाइजेशन कर दें, है ना, ऐसे लिख लें इसको, ओके। ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये x square minus x square minus x बनेगा, ओके ठीक है, और नीचे x plus under root x square plus x और दिस इज द ये वाला पार्ट होगा। अच्छा ये तो कैंसिल आउट हो गया तो माइनस एक्स, ओ, ओके ओके, नीचे से माइनस एक्स आया और यहाँ से भी यदि अपन कॉमन ले लें तो एक्स बाहर आ जाएगा और वन प्लस अंडर रूट यहाँ से एक्स स्क्वायर बाहर लिया तो इधर से one plus one by x बनेगा और यहाँ लिमिट इनफाइनाइट है तो लिमिट इन्फिनिटी रखोगे तो बेटा ये कितना हुआ, जीरो हो चुका है, तो नीचे वन आ गया और ये कैंसिल हो गया तो माइनस का हाफ आ रहा है भाई, माइनस का हाफ आ रहा है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है, है ना, सिंपल था। नेक्स्ट वाला the range of this functions, already इस तरह का सवाल क्या होगा, रेंज किस तरह से निकालते हैं, इसका सिंपल सा, अ, तरीका भाई, <clears throat> रेंज मतलब y का वैल्यू, डोमेन मतलब x का वैल्यू, ठीक है। इसका रेंज निकालोगे तो cos x से आप डिसाइड करो, cos 3x इसका तो पता है माइनस वन से वन के बीच में होता है। अब बच्चों यदि मैं माइनस से मल्टीप्लाई करूंगा तब भी कोई दिक्कत नहीं है, हम लिख लेंगे इसको, है ना, इसको माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, क्या कर दिया, माइनस से मल्टीप्लाई, है ना, ये माइनस है। अब यहाँ टू से, तो टू यहाँ पर क्या कर दे, टू ऐड कर दें तीनों तरफ, तो ये कितना हो गया, प्लस वन हो गया, ओके, और ये two minus cos three x कर लूँ और ये कितना हो गया, थ्री हो गया। इसको अपॉन में करेंगे भैया, अपॉन में करेंगे तो ये वन बाई थ्री हो गया और ये one by two minus cos three x हो गया और ये वन हो गया। तो वन बाई थ्री से वन तक चल रहा है और ये क्या फंक्शन ही तो है, एफ ऑफ एक्स ही तो है, ये कौन सा फंक्शन है, एफ ऑफ एक्स, तो इस तरह से कर सकते हो, है ना। तो इसका वन बाई थ्री से वन, डी ऑप्शन करेक्ट है। If A and B are the two parallel vectors with equal magnitude, अच्छा अच्छा क्या कह सकते हैं इसके बारे में, चार ऑप्शन है, A and B are two parallel vector with equal magnitude, equal magnitude दो पैरेलल वेक्टर है दिस वन, ठीक है, और इक्वल मैग्नीट्यूड बोला जा रहा है तो दोनों ही क्या होंगे, बराबर ही होंगे, लेकिन डायरेक्शंस का यहाँ हमें अता पता नहीं है। क्या डायरेक्शन हम डिसाइड, डिसाइड कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। यहाँ ए एंड बी मे और मे, मे बी नोट, है ना, ये मैनी नहीं आएगा, क्या यार प्रिंट आउट कैसे, may not be equal because अच्छा इक्वल मैग्नीट्यूड है तो, अ, हो सकता है डायरेक्शंस की बात करें यहाँ पर डी, अ, क्योंकि A equal B equal magnitude, लेकिन डायरेक्शंस नहीं बोली यार, डी होगा इसका, है ना, डी, डी ऑप्शंस करेक्ट है। वैसे डायरेक्शन यहां पर अपोजिट हो सकते, सेम भी हो सकते, तो we can't say. Next moving, the length of tangent from the point two comma minus three to the circle this one. अच्छा टेंजेंट का लेंथ निकालना है, अरे ये डायरेक्ट फॉर्मूला है यार, कोई भी सर्कल दिया हुआ है, ठीक है, ये सर्कल एस दिया हुआ है, two x square plus two y square minus one, तो S equal x square plus y square minus half लिख लूं इसको, गॉट इट। अब चाहिए एस है तो इसका टेंजेंट, लेंथ ऑफ टेंजेंट पूछा है, तो लेंथ ऑफ टेंजेंट ठीक है, that is under root S one की बात करेंगे। अंडर रूट एस वन मतलब ये पॉइंट से निकालनी है डिस्टेंस इसकी, ठीक है। तो under root S one, S one मतलब ये पॉइंट आप रिप्लेस कर दो एक्स वाई की जगह, तो यहाँ से कितना हो गया, फोर हो गया, तीन का स्क्वायर कितना नौ हो गया, माइनस टू हो गया, तो नौ और चार तेरह हो गया, तेरह, अच्छा तेरह और तेरह ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव का तो फाइव हो गया, अंडर रूट टू आ जाएगा, तो फाइव अंडर रूट टू यानी कि सी ऑप्शन करेक्ट है। वैसे भी यहाँ पर लेंथ पूछी है तो दो ऑप्शंस तो एलिमिनेट ही हो गए, अरे लेंथ कभी नेगेटिव होती नहीं, तो ऑप्शंस ए या सी में से हो सकता था, ये थोड़ा आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग भी बात करना होता है, ठीक है। If 2x minus 3y equal 0 is the equation of common chord of the circle, this one, अच्छा दैट्स दो, दो सर्कल दिए हुए हैं, दो सर्कल, और यहाँ पर कॉमन कॉर्ड पूछा गया है, then value of lambda, common chord बोला है, कॉमन कॉर्ड, अच्छा इसका कॉमन कॉर्ड भी दिया हुआ है, दो सर्कल दिए हुए उनका कॉमन कॉर्ड दिया हुआ है, तो हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो आपको कॉमन कॉर्ड की जो इक्वेशंस बनेगी सर्कल के लिए, तो that is S one minus X two equal zero कर लो यार, है ना, ये होता है फॉर्मूला। अब इसमें से माइनस कर लेंगे तो x square x square cancel हो गया, तो बेटा, अ, four x, अ, minus two lambda y equal zero ये बना होगा। और यहाँ से यदि मैं बात करूँ तो four x equal to lambda y लिख लो, ये कैंसिल हो गया तो two x equal lambda y लिख लो। अब two x equal lambda y बनाए और इसका इक्वेशंस बोला है भाई टू एक्स, यही तो है ना, टू एक्स बराबर तीन वाई, ये दोनों सेम रिप्रेजेंट करेंगे, करेंगे नहीं करेंगे, क्योंकि दोनों एक ही चीज को बता रहे हैं, दोनों एक कॉमन कॉर्ड है। तो two x equal three y, तो यहाँ से हम किसका वैल्यू पूछा है, आ, लेमडा का, तो टू एक्स की जगह कितना रख ले, थ्री रख लें, और ये लेमडा वाई, तो वाई से वाई कैंसिल हो गया, तो lambda equal three, first option यहाँ करेक्ट है। नेक्स्ट वाला two log x plus two और बेस फोर दिया, greater than one, complete solution निकाल सकते हो यार, लॉगरिथमिक के तो बहुत सारे सवाल किए थे, ठीक है। तो यहाँ पर two log x plus two greater than one, अब काम करना है। <clears throat> अच्छा, यहाँ पर आपको लॉगरिथमिक पे ध्यान होना चाहिए। केस फर्स्ट में हम बात करें तो what we have x plus two, ये ऑलवेज क्या होगा, एक पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। बेस यहाँ पर ये जो चीज हो पॉजिटिव, एक तो ये कैसे हो गया। Now x greater than minus two, यहाँ से एक रिजल्ट क्या बन गया, एक्स का, अ, अ, वैल्यू होगा माइनस टू से ग्रेटर देन होना चाहिए। सेकंड थिंग बच्चों, ये क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ इसको, भाई टू ये बेस फोर है तो टू का स्क्वायर हो जाएगा, टू यहाँ जाए कैंसिल हो जाएगा, तो अच्छा लॉग तो टू एक्स प्लस टू और ग्रेटर देन टू बन जाएगा। ये बात समझ में आया कैसे लिखा मैंने, ये चार है ना, तो टू लॉग और इसको टू का स्क्वायर लिखा और x प्लस टू चल रहा है ग्रेटर देन वन, ये टू नीचे से आ जाएगा इसकी पावर में, तो टू बाई टू होगा, वो कैंसिल हो गया, तो लॉग टू बेस टू होगा और x plus two greater than one, तो टू को यहाँ भगा देंगे तो यहाँ टू की पावर वन that is to, तो x plus two greater than two बनेगा। तो यहाँ से कितना आ जाएगा रिजल्ट भाई, x ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा।
ओके, दोनों का फाइनल सॉल्यूशन चेक कर लो, एक तो माइनस टू है और एक जीरो है, ये सॉल्यूशन इधर भाग रहा है, ये भी इधर भाग रहा है, तो कॉमन सॉल्यूशन हो गया जीरो से, जीरो से बड़ा ही होगा, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट है यार, x ग्रेटर देन जीरो, दोनों का फाइनल कॉमन सॉल्यूशन हमें निकालना होगा। Okay, next one of the solution of differential equation, this one, इसका सॉल्यूशन बहुत सिंपल है भाई। अच्छा डिफरेंशियल वाला पार्ट, ये p of x नहीं p of x है ना, इस तरह से लिखा हुआ है, dx by dy, this is the p x और ये q लिखा हुआ है। अच्छा इसको आप उस फॉर्म में मत ले जाना भाई, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशंस पे, वहां पर आपको गड़बड़ हो जाएगी। यहाँ सिंपल सी है ना, dx by dy equal p x, तो dx by dy q minus p x इसको लिख लो, ऐसा लिखा जा सकता है, और वेरिएबल सेपरेट करके इसका सॉल्यूशन फाइंड आउट कर सकते हैं। तो then dx by q minus p x equal dy, can I write? तो dx by q minus p x है equal dy, then integrate the both side, integrate कर दें दोनों साइड, ठीक है। इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, माइनस देखो l n q minus p x, okay, and what is the coefficient of x, that is minus p, तो माइनस वन बाई पी, ठीक है, इससे हम डिवाइड करते हैं और this is the y and plus c आप ऐड कीजिएगा, तो प्लस सी हो गया। आप चेक कर लो कौन सा ऑप्शन यहाँ करेक्ट है, minus one by p l n p minus, हाँ फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया है ना, फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा, ठीक है। The maximum value of this log x by x, maximum value किसी फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो फंक्शन दिया हुआ है log x by x, आप उसका डिफरेंशिएट करोगे, ठीक है। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से पूछा गया है, तो y equal this is the log x by x दिया हुआ है। अब इसका डिफरेंशिएट करना है बच्चों, तो डिफरेंशिएट करोगे तो y डैश मेरे को मिला, तो ये वन बाई एक्स और log x का भी वन बाई एक्स हो गया, ओके। Log x को छोड़ दीजिए, इसका minus one by x square हो जाएगा, वन बाई एक्स का, तो this is the one by x square और minus log x by x square, okay, ये दिस वन। अब ये फंक्शन बना है, अब पहले तो आपको एक क्रिटिकल पॉइंट फाइंड आउट करना पड़ेगा, ठीक है। आपको मेथड पता है ना, second order derivative test, second order derivative first में निकालना है, उसके बाद क्रिटिकल पॉइंट्स, उसके बाद दूसरा डेरिवेटिव करके उस पॉइंट पर चेक करना पड़ेगा कि वो नेगेटिव आ रहा है या पॉजिटिव आ रहा है। यदि उस पॉइंट पर वो पॉजिटिव आ जाता है तो मिनिमम वैल्यू हमें मिलने वाली, यदि वो नेगेटिव आता है तो वहां पर मैक्सिमम वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो आप यहां से इसका क्रिटिकल पॉइंट्स के लिए वाई डैश को इक्वल जीरो पुट कर लो, तो minus one upon x square हो गया, तो वन माइनस लॉग एक्स बनेगा, क्योंकि one upon x square positive है तो ये इक्वल जीरो होगा। तो लॉग एक्स इक्वल वन है तो what is the x equal कितना होगा, ई होगा।
X equal e मिल गया। अब बच्चों ये x equal this is the critical points. अब हम मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो जाहिर सी बात है इसकी मैक्सिमम वैल्यू ई पर मिलने वाली है, और ई पर मिलने वाली तो फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, तो फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो डायरेक्ट यहाँ पर पुट कर दो इसमें, तो log e, log x की जगह e पुट कर दिया है और दिस इज द e, तो log e base to e है, इसका वैल्यू कितना हुआ 1 और इसका वैल्यू कितना हुआ 1, तो 1 बाई ई यानी डी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो आपको एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में इस तरह के क्वेश्चंस ज्यादा पूछे जाने के चांसेस हैं, आपको ध्यान रखना है मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू कब फाइंड आउट की जाती है। ओके, उसके पीछे क्या कॉन्सेप्ट होता है। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन 120, the shortest distance between the two lines, और ये थ्री डी वाले चैप्टर से पूछा गया है ना, थ्री डायमेंशन वाले से। थ्री डायमेंशन वाला चैप्टर है, उसमें सारे के सारे फॉर्मूले आपको अच्छे खासे याद होने चाहिए। डायरेक्ट सवाल वहां से पूछा जाने वाला है थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री से। तो बच्चों ये वही सवाल है, डिस्टेंस शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछी गई है। आ, ये एक लाइन दिया हुआ है और ये भी लाइन दिया हुआ है, एक वेक्टर फॉर्म में है, एक कार्टेशियन फॉर्म में। अब वेक्टर फॉर्म में है तो कार्टेशियन फॉर्म में है, तो या तो इसको कंप्लीटली, अ, उस फॉर्म में कन्वर्ट कर लो, ठीक है, या फिर आप इसको, अच्छा फॉर्मूला तो हमें पता है ना इसका, वेक्टर, इसको वेक्टर फॉर्म में लिख लेंगे। तो डिस्टेंस क्या होती है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस भाई, यदि ये दिया हुआ है, स्क्यू लाइंस है, और A two vector minus A one vector, ठीक है, और B one cross B two vector, और ये हो जाएगा magnitude of B one cross B two, right है, ठीक है। इस फॉर्मूले को यूज करके हम डिस्टेंस फाइंड आउट कर लेंगे। तो क्या डिस्टेंस आ जाएगी इसके, निकाल सकते हो बिल्कुल जी भाई। A two minus A one यहां पर क्या होगा, A two minus A one ये तो हो गया, यहां पर इसको ए वन मान लो, सॉरी ये ए वन, ये हो गया यहां पर बी वन, और यहां से, यहां से ए टू वेक्टर जो बनाऊंगा तो ए टू वेक्टर वेक्टर जिससे पॉइंट लाइन पास होती है तो वन आई कैप हो गया, माइनस का जे कैप हो गया है और प्लस का टू के कैप हो गया, ठीक है, ये ए टू वेक्टर हो। और बेटा बी टू वेक्टर जो बनेगा two I cap plus four J cap minus का फाइव, डायरेक्शन रेशियो नीचे वाले, ठीक है, सारे आ चुके हैं। अब A two minus A one निकाल लोगे तो A two minus A one यहां से मिल गया मेरे को। पहले अपन B one cross B two निकाल लें, B one cross B two कितना आ जाएगा, आई जे और के से करके यहां रखोगे value one two minus three and also two four minus five. Okay, now you, uh, you will solve this, you will get two I cap minus J cap. जब इसे सॉल्व करेंगे two I cap minus J cap आ जाएगा। Now, uh, we have to find that is the A two vector minus A one vector. तो A two minus A one इसमें से ये माइनस कर दीजिए, तो, uh, what we have that is the, uh, minus three I cap and two k cap. Okay, तो ये वैल्यू भी हमारे पास आ चुका है और this is the B one cross B two, that is two I cap minus J cap. सारी वैल्यू यहाँ पुट कर दो, दोनों का डॉट प्रोडक्ट करना है और डिवाइडेड बाय दिस मैग्नीट्यूड, इसके मैग्नीट्यूड से डिवाइड करोगे, ठीक है। तो ऑलमोस्ट इसका जो आंसर बनेगा, इसका आंसर आ जाएगा six by under root five. Okay, solve कर सकते हो। तो ये फॉर्मूला बेस्ड है, बट थोड़ी सी कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी। Okay, moving to next question. The period of this function modulus sin x minus mod cos x, ठीक है, क्ला-, क्लास के दौरान भी हमने डिस्कस किया था भाई मोड sin x और मोड cos x का। यहाँ पर पीरियड पूछा गया है, तो आपको पता है किसी फंक्शन का पीरियड t, यदि वापस से वही फंक्शन रिपीट कर दे तो t यहाँ पर हम उस फंक्शन का पीरियड बोलेंगे। तो x प्लस टी दिया हुआ है, t is the period, तो x यदि मैं चेक करूं x प्लस पाई के लिए तो mod sin x plus pi यहां रिप्लेस करो, that is the minus cos and x plus pi यहां पर रिप्लेस करें। Now sin x plus pi, this is the, कौन से क्वाड्रेंट लाई कर रहा है, थर्ड क्वाड्रेंट में ये लाई कर रहा है। साइन चेंज नहीं होगा लेकिन माइनस का बनेगा, माइनस मॉड्यूलस फंक्शन है तो ये पॉजिटिव साइन एक्स ही आ जाएगा। Got it. Minus cos x plus pi plus x है, this is, uh, coming in the third quadrant, third quadrant में तो वहां पर नेगेटिव होगा लेकिन ये कोस एक्स ही बनेगा। अब अच्छा, modulus sine x minus modulus cos x बना हुआ है, सेम फंक्शन रिपीट हो रहा है, यानी कि पाई इंटरवल के बाद फंक्शन वापस से वही वैल्यू रिपीट कर देगा, करेक्ट। तो दिस इज द, तो यहां पर इंटरवल वापस से तो यहां बी हो जाएगा, ऑप्शंस बी करेक्ट होगा। ओके, नेक्स्ट वाला, the coefficient of the middle terms in the binomial expansion in power of x 1 plus alpha. Okay, देखिए यहां क्या दिया हुआ, 1 प्लस अल्फा एक्स, उसका पावर 4 दिया हुआ है। अच्छा, इसका एक्सपांशन कर सकते हो, ठीक है, एक्सपांशन करेंगे तो यहां से वैल्यू कितनी मिल जाएगी मेरे को भाई, है ना, <clears throat> टी आर प्लस वन से आप निकाल लो, फोर सी आर कर लो, ठीक है, और यहाँ से 1 की पावर कुछ भी हो तो 1 हो जाएगा, और यहाँ पर अल्फा एक्स की पावर 4 बन जाएगा। और दूसरे वाले में भी 1 माइनस अल्फा एक्स की पावर 6 है तो इसमें भी कितना आ जाएगा, सिक्स सी आर आ जाएगा, और this is the power of minus alpha और एक पावर, ठीक है, तो ये तो माइनस में चलेगा, सिक्स सी आर और माइनस अल्फा की पावर 6 हो जाएगा, पॉजिटिव कर लेंगे उसको, और x की पावर 6 हो गया, यहाँ से x की पावर, तो इनके कोफिशिएंट ही तो आपको इक्वल करने हैं, कोफिशिएंट इक्वल करके बना सकते हो भाई, बिल्कुल जी। इनका कोफिशिएंट कितना हो जाएगा, क्या six, आ, six alpha square, alpha square बन जाएगा, अल्फा स्क्वायर नहीं है यहाँ पर, अच्छा 4, ठीक है, और ये वैल्यू बन गई सिक्स टू, ओके माइनस का, तो यहां से 6, हम्म, हम्म, इसको जब सोल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, 6 अल्फा स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो जाएगा। एक्स स्क्वायर बना था क्या, नहीं, एक्स स्क्वायर 4, अच्छा अच्छा यहाँ पर गड़बड़ दिया हुआ है, अल्फा की पावर फोर बनना है ना, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। Okay, alpha square x square. Okay, यहाँ क्या मिस्टेक दिया हुआ है, वन प्लस अल्फा एक्स, ठीक है, तो यहाँ से हम निकाल लेंगे फोर एक्स टू और अल्फा एक्स का ऐसे टू होना चाहिए, गड़बड़ दिया हुआ है, आंसर उसके अकॉर्डिंग नहीं आएगा, वैसे टू पावर होना चाहिए यहाँ पर, है ना, फोर माइनस। ओके, तो यहाँ से जब सोल्व करोगे भाई, यहाँ टू करके कर, सोल्व कीजिएगा और यहाँ से फॉर्म बन जाएगी, अ, six alpha square x square, है ना, यहाँ गलत करना, टू करना है भाई, तो six alpha square x square form आएगा और जब इसे सोल्व करोगे यहाँ से तो माइनस का ट्वेंटी और, अ, अल्फा क्यूब और एक्स यहाँ पर सिक्स, ठीक है। जब इनके कंपेयर कर लोगे तो six alpha square, six alpha square बराबर हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी अल्फा क्यूब। यहाँ से आपको अल्फा का वैल्यू निकालना है, तो अल्फा का वैल्यू कितना आ जाएगा, तो जीरो मिलेगा, ठीक है, क्यूब है, और एक अल्फा का वैल्यू तो नॉट इक्वल जीरो हो जाएगा और alpha equal minus three by ten हो जाएगा। इसका माइनस थ्री बाई टेन है, सी ऑप्शन करेक्ट होगा इसका। ओके, क्वेश्चन में थोड़ा मिसप्रिंट है, है ना, जरा चेक कर लीजिएगा, आंसर जो दिया हुआ है उसको अकॉर्डिंग बात करनी है। The number of value of k with the linear equations, इनके लीनियर इक्वेशंस के लिए बात करना है। Linear equations possesses a non zero solution. Non zero solution से कुछ नहीं, आपको डिटरमिनेंट सोल्व करना होता है इसका। Four k two k four one two two one, बेटा इसको इक्वल जीरो सोल्व कर लो, ठीक है, निकाल सकते हो यहाँ से। यहाँ से आपको के का वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो के का वैल्यू फाइंड आउट करो तो इसे सोल्व कर लेते हैं भाई, क्या क्या वैल्यू आ जाएगा इसका। देखो डिटरमिनेंट सोल्व करना आता है फोर, तो यहाँ से मिल जाएगा मेरे को फोर एट के, ठीक है, और ये एट, ठीक है, माइनस के, के माइनस टू, माइनस टू, क्या हो रहा है भाई, ये माइनस का टू आ जाएगा, ठीक है, टू के माइनस एट इक्वल जीरो। यहाँ से फाइनली मैं बात करूँ तो यहाँ से आपको k प्लस सिक्स दो क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक फॉर्म हो जाएगी, k माइनस फोर इक्वल जीरो, तो k इक्वल माइनस सिक्स और k इक्वल फोर, ठीक है। तो इसके दो वैल्यू पॉसिबल है, नंबर ऑफ वैल्यूज पूछा है तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एक क्वाड्रेटिक फॉर्म होगी, क्वाड्रेटिक फॉर्म होके आप वहाँ से आंसर निकाल सकते हो। ओके, नेक्स्ट 124, let ABC be AP. Okay, ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन दिया हुआ है, तो x दी चल रहा है 1 plus a square a square to infinity, 1 plus b square b square, 1 plus c c square. Okay, One plus a plus a square, क्या ये ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है? X equal one by one minus a लिख लूं इसको, ठीक है भाई। Y equal one by one minus b लिख लूं भाई, बिल्कुल सही है। Z equal one upon one minus c लिखा जा सकता है, ओके, इन्फिनिटिव। अब बच्चों देखो, यदि A B C in AP में है, ए बी और सी इन एपी, यही बोला है, ठीक है। जब ये तीनों नंबर एपी में है तो आ, उसमें से कोई नंबर ऐड करें तीनों ही कॉन्जिक्यूटिव नंबर में, या सब्ट्रैक्ट करें तो वो भी एपी में होंगे। क्या मैं वन माइनस ए करके या वन माइनस बी करके one minus, it is also in AP, ये भी एपी में ही बने रहेंगे। एपी में बने रहेंगे तो हम यहां से फाइंड आउट क्या कर सकते हैं भाई, ठीक है। अच्छा, इनका reciprocal one by one minus A और one by one minus b, one by one minus c, इनका रेसिप्रोकल एपी जो चल रहे हैं नंबर, उनका रेसिप्रोकल की बात करें तो किसमें हो जाते हैं, एचपी में हो जाते हैं। तो ये किसमें होंगे, एचपी में। ओके, तो सिमिलरली बात करो, देखो ये वन बाय वन माइनस है, okay, one minus one by one minus b, this is one upon one minus c, this is, ये एचपी में है तो एक्स और वाई और जेड किसमें होंगे, एचपी में होंगे, बिल्कुल नजर आ रहा है। सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। ओके, सी ऑप्शन यहाँ बहुत इजी सवाल था भाई सीक्वेंस। ओके, नेक्स्ट वाला, if three vectors A B C are such that this one, okay ये दिया हुआ है, इनके मैग्नीट्यूड पता है, एक का वन दिया हुआ है और एक का four, and the angle between B और C cos inverse one by four, इनका एंगल कितना दिया हुआ, cos inverse one by four चल रहा है, ठीक है। Cos inverse one by four है तो इजीली निकाल सकते हो लेमड़ा के वैल्यू। अच्छा, बी माइनस सी चल रहा है, B minus C, B minus two C equal lambda A चल रहा है, स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो ये स्क्वायर हो जाएगा और ये हो जाएगा फोर मैग्नीट्यूड सी का स्क्वायर, ठीक है, प्लस का और minus four B dot C, क्या ऐसा लिख सकता हूं, और लेमड़ा स्क्वायर और ए स्क्वायर चलेगा मैग्नीट्यूड का। जिनके मैग्नीट्यूड पता है डायरेक्ट यहां पर रिप्लेस करो, इसका वैल्यू दिया हुआ है कितना, फोर दिया हुआ है, सोलह हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, ठीक है, माइनस ये बी मैग्नीट्यूड और मैग्नीट्यूड सी और यह कोस थीटा हमारे पास चलेगा और लेमड़ा स्क्वायर और ए स्क्वायर मतलब ये वन का स्क्वायर, ठीक है। यहां से जब सॉल्व किया तो मेरे को बीस माइनस चार बन जाएगा और लेमड़ा स्क्वायर आ जाएगा। अच्छा, कोस थीटा कितना हो गया, वन बाई फोर, आप यहां से रिप्लेस करोगे तो फोर से four, one by four cancel out, तो लेमड़ा इक्वल मेरे पास आ गया plus minus plus minus four है, ये फर्स्ट ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। वेक्टर वाले चैप्टर से पूछा गया ना। Next is uh, this is the uh, differential equations. Uh, the solution of differential equation dy by dx equal y by x plus q, अच्छा five y by x, y by x आ जाए तो होमोजेनियस वाला पार्ट होता है। होमोजेनियस में किस तरह से सॉल्व करना होता है, y equal v x put कर दो। इस वाले पार्ट में y equal v x put करके देखेंगे, ठीक है। Y equal v x put कर दिया तो इसका derivative dy by dx equal v plus x dv by dx लिख सकते हैं, करेक्ट है। अब यहाँ dy by dx आ रहा बच्चों, dy by dx को हटा देंगे किससे, v plus v plus x dv by dx equal y by x को क्या करेंगे भाई, v से रिप्लेस करेंगे और फाइव और इसकी जगह v रख देंगे और फाइव इसकी जगह v रख देंगे, डैश में चल रहा है। This is the cancel out और वेरिएबल सेपरेट करके निकाल सकते हैं भाई, dx by x हो जाएगा फाइव डैश v और ये फाइव v हो गया और यहाँ से और जो dv और this is the dx by x और इंटीग्रेट बोथ साइड कर दो, बन रहा है ना सवाल भाई। और यहाँ इसका सब्स्टिट्यूट दिया हुआ, इसका सब्स्टिट्यूट यहाँ पर मौजूद है। जब सब्स्टिट्यूट मौजूद है तो यहाँ से इसका डेरिवेटिव हो जाएगा एल एन में बन जाएगा एल एन, तो ये हो गया एल एन फाइव वी, ठीक है, और ये L N x plus L N C कर लो या के कर लो, यहाँ पर के दिया हुआ है, राइट। अब बच्चों इसको मैं लिख लूंगा एल एन और एक्स के लिख लो, ठीक है, और यहाँ से एल एन फाइव और इसको वाई बाई एक्स लिखा जा सकता है। एल एन हट जाएगा तो फाइव वाई बाई एक्स और this is the k x. क्या इस तरह का ऑप्शन है, के एक्स वाला है, five y by x k x, first option यहाँ पर करेक्ट हो रहा है, five y by x k x, पहला ऑप्शन राइट है। ओके, कर सकते हो इसको इजीली, बिल्कुल जी भाई, है ना, बात समझ में आती है, क्लियर है चीज। ओके, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन 127, the slope of tangent to the curve y equal, function जो लिखा हुआ है बच्चों यहाँ पर y equal x x square cos inverse t square dt लिखा हुआ है। किस पॉइंट पर निकालना है, x इक्वल टू की power minus one by four. अब स्लोप ऑफ द टेंजेंट निकालना है, that means dy upon dx निकालना है। क्या आपने लेबनिज थ्योरम पढ़ी है? क्या लेबनिज थ्योरम पढ़ी है? लेबनिज थ्योरम के अकॉर्डिंग बात क्या करेंगे कि यहां से हम dy by dx, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, dy by dx, upper limit पहले का उसका डेरिवेटिव कर दोगे टू एक्स हो जाएगा और कॉस इनवर्स यहां पर x की पावर फोर हो जाएगा, t की जगह एक्स स्क्वायर रखोगे लेबनिज थ्योरम के अकॉर्डिंग, माइनस करके फिर यहां पर x का डेरिवेटिव वन हो चुका है तो कॉस इनवर्स एक्स स्क्वायर हो गया बच्चों, ठीक है। तो this is the dy by dx और dy by dx आ गया तो हमें स्लोप निकालना है। स्लोप किसी पॉइंट पर निकाला जाता है तो पॉइंट यहां पर क्या दिया हुआ है बच्चों भाई, x इक्वल टू की पावर माइनस वन बाई फोर है, जरा ध्यान देना, प्लस का वन बाई फोर नहीं है, माइनस का वन बाई फोर है, तो जहां पर तो यहां पर x की जगह, अ, टू की power minus one by four put कर दो जहां जहां x नजर आ रहा है। जब आप सोल्व करोगे कंप्लीटली तो व्हाट वी हैव, टू की पावर थ्री बाई फोर और यहां से आ गया पाई बाई थ्री बन गया। अच्छा कोस इनवर्स एक्स की पावर फोर रखोगे तो पाई बाई थ्री बन जाएगा, ठीक है, को पाई बाई थ्री और माइनस इसमें पाई बाई फोर हो जाएगा। इसमें कंप्लीट यहां से कॉमन लोगे तो इसको हम कंप्लीट लिख सकते हैं भाई एट की पावर वन बाई फोर, एट की पावर वन बाई फोर और थ्री और यहां से आ जाएगा वन बाई फोर और ये पाई कॉमन ले लो, ठीक है। तो इस तरह का कोई ऑप्शन है, एट की पावर वन बाई थ्री यानी कि फोर यानी कि माइनस वन बाई फोर है, सी ऑप्शन करेक्ट है।
है ना। लेबनिज थ्योरम क्या बोली जाती है, लेबनिज थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या होता है, कोई फंक्शन दिया हुआ है तो कुछ नहीं बेटा, जो अपर लिमिट है उसका डेरिवेटिव को लिखोगे, डेरिवेटिव लिख दिया, जो भी अपर लिमिट है वहां पर टी की जगह रिप्लेस कर दो, ठीक है। माइनस आता है उसमें, फिर एक्स का डेरिवेटिव वन हो गया, एक्स को रिप्लेस कर दिया दिस वन, बस ये फंक्शन हो, ये डेरिवेटिव मिल गया। और स्लोप निकालना है तो पॉइंट पुट कर दिया जिस पॉइंट पर पूछा गया है। ओके, नेक्स्ट वाला है वैल्यू ऑफ, uh, लॉग 125 625। अच्छा ये फंक्शन दिया हुआ, सिंपल सा है भाई, बेस कितना है 125 है और ओके इंटू छह सौ पच्चीस, अरे ये स्क्वायर ही हो गया एक तरह से। जब इसको 5 की पावर के फॉर्म में लिख लो कंप्लीटली, थोड़ा और सिंपल हो जाएगा। क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं इसको लॉग, इसको 5 की पावर 8 लिखा जा सकता है, इसको 5 की पावर 3, तो 8 और ये 3 और लॉग 5 5, इसका वैल्यू कितना हो गया 1 हो गया भाई, और ये एट बाई थ्री आ गया। इतना तो आता ना भाई, है ना। ये क्या आ जाएगा, यहां से आ जाएगा लॉगरिथमिक की प्रॉपर्टी, और इसकी जो बेस की पावर है वो इधर से जंप करके आती है ना, तो एट बाई थ्री हो जाएगा, यानी एट बाई थ्री इसका सी ऑप्शन करेक्ट है। Next question, the eccentricity of the curve. Eccentricity direct सवाल पूछा गया, इसेंट्रिसिटी फॉर्मूला याद होगा तो आप कर दोगे, नहीं तो आप उलझ जाओगे इसमें। इसेंट्रिसिटी कैसे निकालते हैं, this is the ellipse, ellipse को बता रहा भाई, इलिप्स में यहां पर क्या हो गया, ए स्क्वायर का वैल्यू कितना हो गया 16 हो गया, और बी स्क्वायर का वैल्यू कितना हो गया 25 बच्चों, है ना। अब बी स्क्वायर 25 ज्यादा है तो डेफिनेटली इसका इलिप्स जो होगा, सॉरी इसेंट्रिसिटी होगा under root one minus B square, one minus A square by B square, can I write, ठीक है। तो बच्चों इसको सोल्व करके आप निकाल सकते हो, 1 minus this is the 16, this is the 25 और 25 माइनस 16 that is 9, 9 यानी कि 3 और नीचे 5, तो मेरे पास 3 बाई 5 आया। क्या ऐसा आंसर है? यस, सी ऑप्शंस यहां पर करेक्ट होगा, सी ऑप्शंस यहां पर राइट है। ओके, थ्री बाई फाइव। तो ये कोनिक सेक्शन से पूछा गया सवाल है। कोनिक सेक्शन में एसेंट्रिसिटी, लेटस रेक्टम, डायरेक्ट फॉर्मूले भी याद रखना है, ठीक है। डायरेक्ट, uh, बेस वाले क्वेश्चंस पूछे जाने वाले हैं। Okay, next is last question है बच्चों ये, the sum of series this one, ठीक है। इसका सीरीज सम का, सीरीज का सम फाइंड आउट कर सकते हो किस तरह से। यहाँ थोड़ा सा आपको, अ, डरने की जरूरत नहीं है, सीरीज बहुत ही सिंपल टाइप की चल रही है भाई। One by one by two cross three है, plus one by three cross four है, and continuously one by one zero one into one zero two है। अब बच्चों देखो क्या इस वैल्यू को वन बाई टू इंटू थ्री है, क्या इसको रिप्लेस किया जा सकता है? इस तरह से लिख सकता हूं इसको, अ, one by two minus one by three लिख सकते हैं इसको, देखते जाओ। प्लस क्या इसको one by three minus one by four लिख सकता हूं, क्योंकि एलसीएम लेंगे तो वही चीज बनेगी, ठीक है। And continuously and, uh, so on one by, uh, यहां से आ जाएगा, सॉरी वन बाई इसको लिख लेंगे वन जीरो वन और यह वन जीरो टू करके, इस तरह से इसको अरेंज कर लेंगे। जब अरेंज करेंगे तो मेरे पास क्या मिलेगा, यहाँ बिल्कुल नजर आ रहा है कि माइनस वन बाई थ्री से plus one by three cancel out हो गया, माइनस वन बाई आगे कैंसिल हो जाएगा, इसी तरह से ये वाला टर्म से इसके आगे वाले से कैंसिल हो जाएगा। तो what we have only one by two minus one zero two ये बनेगा। क्या इसको सोल्व कर सकते हैं? यस बिल्कुल जी भाई, वन जीरो टू, यहां से वन जीरो टू आ गया है और ये टू आ गया है, तो हंड्रेड और ये हो गया two into one zero two, ये कैंसिल हो गया फिफ्टी बाई वन जीरो टू, इसको भी और कैंसिल करके लिखा हुआ है क्या पचास और एक सौ दो, तो पचास एक सौ दो हो गया, लगभग पच्चीस और इक्यावन, पच्चीस और इक्यावन, बी, बी ऑप्शन यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो ये सीक्वेंस सीरीज से पूछा गया है, यानी कि सीरीज जो डिफरेंट टाइप की सीरीज होती है ना तो उसमें एपी नजर आती है ना उसमें से जीपी नजर आती है, उस तरह के क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं। ठीक है, तो बेटा जो भी यहाँ पर आज डिस्कस हुआ है, आपने कल एग्जाम दिया था इसका, ठीक है, कल वाला, आपके कितने क्वेश्चंस राइट हो रहे हैं कितने रॉन्ग हो रहे हैं, थोड़ा कंप्लीट एनालिसिस कीजिएगा। किस टॉपिक पर आप वीक, वीकनेस हो, ठीक है, वीक आप कहां फील कर रहे हो, वो टॉपिक को थोड़ा इंप्रूव करके जाएगा। फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए ना, कुछ डायरेक्ट फॉर्मूले बेस्ड सवाल जरूर पूछे जाने वाले हैं। पिछले वाले मॉक टेस्ट पेपर आप जरूर सोल्व करके जाइएगा। Okay, thank you, all the best.